चलिए देखिए, आज हम लोग बात करेंगे LINEAR INEQUALITIES, CLASS 11th का है, चैप्टर 6 है। और इस चैप्टर में देखिए आपको पहले से भी देखिए आप लोग पढ़ के आए हैं LINEAR EQUATION IN ONE VARIABLE। जैसे मान लीजिए आप six class, seventh class, eight class इस सब में आपको पढ़ते आए होंगे, उसी तरह से यहाँ भी मिलेगा बाबू, लेकिन इसमें थोड़ा सा केवल डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ क्या मिलेगा, वहाँ आप लोग पढ़े होंगे इस तरह का सवाल, जैसे मान लीजिए कि थ्री एक्स प्लस फाइव, ठीक है, इक्वल टू आपका एट है, तो वहाँ आप सिक्स क्लास में आप तुरंत यहाँ से फाइंड करते होंगे एक्स का वैल्यू, है कि नहीं, ठीक है। तो उसी तरह से आपको यहाँ भी फाइंड करना रहेगा। जैसे आप सवाल रहेगा क्या चीज़ कि यहाँ रहेगा थ्री एक्स प्लस मान लीजिए फाइव, अब रहेगा ग्रेटर देन एट, तब एक्स का वैल्यू निकालना है। बस कुछ नहीं है, इसी के हिसाब से आपको ये सब भी बनेगा और आराम से आप समझिएगा, बिल्कुल बन जाएगा, ठीक है। तो आइए देखिए हम लोग चलते हैं। तो इससे पहले, सबसे पहले तो हम इस बार आप सब लोग को इस वर्ष जितने भी टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास जितने भी भाई बहन लोग जितने भी पास किए हैं उन सभी लोग को बहुत बहुत बधाई। आगे भी इसी तरह से आप पढ़ते रहिए और मेहनत से पढ़िए और, और आगे अच्छा कीजिए, ठीक है। तो आइए देखिए इसमें क्या-क्या मिलेगा आपको इनक्वालिटीज के बारे में। तो देखिए आपका एक साइन ये मिलेगा, एक साइन ये मिलेगा और फिर ये मिलेगा और ये मिलेगा, ये साइन आपको देखने के लिए मिलेगा। ये कहलाता क्या है, less than, greater than, greater than equal to, less than equal to है, यानी कि डबल इनक्वालिटी भी आपका लगा हुआ रहेगा। तो इसी का कंडीशन आपको देखना है कि कब ये इनक्वालिटी चेंज करता है और कब इनक्वालिटी चेंज नहीं करता है, ठीक है। तो ये सब के बारे में हम बात करेंगे और एकदम आराम से और बेसिक से बात करेंगे, केवल आप आराम से समझते जाइएगा, ठीक है। जैसे कितना लोग से देखिएगा कि पहले आप पढ़े होंगे वन क्लास में, वहाँ देते हैं लोग, जैसे मान लीजिए ये फाइव है, ये एट है, तो आपसे पूछा जाता है कि बताइए कौन सा नंबर बड़ा नंबर है, तो क्या करते हैं कि बड़ा वाला तरफ ऐसे कर देते हैं, है कि नहीं। तो वहाँ आपको बताया जाता है क्या चीज़ कि देखिए इस तरह से बताया जाता है कि बाबू जिधर का मुंह खुला रहेगा ना वो बड़ा नंबर कहलाता है। देखिए इस तरह से देखिए मुंह खुला है कि नहीं इधर, ये ऐसे नहीं है, ये मुंह खुला है इधर ऐसे, है कि नहीं, ठीक ना। तो देखिए मुंह खुला है तो ये बड़ा नंबर है, और जिधर मुंह बंद है वो छोटा नंबर है। उसी तरह से देखिए यहाँ है कि देखिए जिधर मुंह खुला है तो बड़ा नंबर है कि नहीं एट, और ये छोटा नंबर है। यही पता करना है। मान लीजिए यहाँ अगर हम फोर्टीन लिख दें और ये ऐसे लिख दें तो अब देखिए तो कौन सा बड़ा नंबर हो गया, फोर्टीन हो गया बड़ा नंबर। इसी में आपका रहेगा इस तरह से कि एट और एट रहेगा, तो अब यहाँ क्या फिल कीजिएगा, इक्वल टू का साइन पुट कीजिएगा ऐसे। फिर मान लीजिए ये रहेगा एट और ये रहेगा ऐसे, और ये रहेगा आपका फाइव, और यहाँ भी ऐसे इक्वल टू का रहेगा। तो ये देखिए तो इक्वल टू नहीं है, लेकिन एट क्या है, बड़ा है कि नहीं नंबर, यानी कि फाइव से एट जो है वो बड़ा नंबर है। तो ये क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन है, लेकिन इसमें से कोई एक सिंबल सेटिस्फाइड कर जाता है। तो ये कौन सा कर रहा है, तो ये कर रहा है आपका एट जो है से बड़ा नंबर है। फिर मान लीजिए देखिएगा कि अब एट है और ये इस तरह से ऐसे रहेगा, तो अब बताना रहेगा कि इसमें बताइए कौन सा सही है। तो ये तो गलत हो जाएगा ना, इसलिए गलत हो जाएगा बाबू, क्योंकि एट देखिए छोटा नंबर का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है और फाइव बड़ा, तो कभी हो सकता है ऐसा, पाँच तो बड़ा नहीं हो सकता एट से, तो इस तरह से है। तो आपको देखिए इसी में देखिए आपको बताना रहता है कि इसमें बताइए कि कौन सा सही है ऐसे है कि नहीं। तो देखिए ये तो गलत है, ये सही है, ये सही है, ये सही है और ये भी सही है, यानी इसमें चार सही है और एक लास्ट में पांचवा जो है वो गलत है, ठीक है। तो इसी तरह से देखिए साइन के बारे में आपको बात करना है कि कब किधर का साइन लगाएंगे, और ध्यान से आप देखते जाइएगा, ठीक है। तो आइए देखिए इसमें कुछ इंटरवल के भी जरूरत आ जाएगा, तो इंटरवल के यहाँ भी बात कर देंगे हम ऐसे। फिर आप देख सकते हैं इंटरवल के बारे में बता दिया गया है, आप वीडियो आप देख सकते हैं, सेट में बताया गया था इंटरवल क्या होता है, इंटरवल कब कहाँ से कौन सा नंबर लिया जाता है, बात किया गया ना। आइए हम लोग देखते हैं कि कब कब चेंज होता है ऐसे इंटरवल। पहला कंडीशन में हम देखते हैं कि ये मान लीजिए मेरे पास फाइव है और ये मान लीजिए मेरे पास थ्री है, ठीक है, और ये मान लीजिए आपका इंटरवल ये दिया हुआ है, ऐसे भी देखिए फाइव ग्रेटर देन थ्री, क्या बोलेंगे इसको, फाइव ग्रेटर देन थ्री, ठीक है, या थ्री लेस देन फाइव ये भी बोल सकते हैं। अब क्या करते हैं कि सेम नंबर से क्या करते हैं कि इधर आप टू से मल्टीप्लाई, इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ये आ जाएगा आपका कितना, तो टेन हो जाएगा और ये आपका सिक्स हो जाएगा। अभी भी देखिए ये साइन इधर ही रह गया, यानी एक चीज़ हम लोग देख लिए कि दोनों साइड में सेम नंबर से मल्टीप्लाई किए तो ये साइन इनक्वालिटी चेंज नहीं किया। अब दूसरा कंडीशन में देखते हैं हम लोग, ये मान लीजिए फाइव है और ये थ्री है, इसमें क्या किए कि फोर से ऐड कर दिए, ये साइन तो यही रहेगा, साइन ग्रेटर देन का है, और यहाँ भी हम लोग क्या किए कि फोर ऐड कर दिए, तो ये हो जाएगा बाबू नाइन और ये हो जाएगा सेवन। देखिए तो बड़ा नंबर अभी भी यही रह गया कि नहीं, यानी अभी भी ये साइन यानी इनक्वालिटी जो ये जो है ये बात अभी भी चेंज नहीं कर रहा है, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट टर्म में देखते हैं कब चेंज करेगा, कभी तो चेंज करेगा। ये एट है, ये एट है और ये आपका टेन है। अब क्या करते हैं, ये साइन अभी है, इसमें क्या करते हैं कि माइनस टू कम करते हैं, यानी टू घटा देते हैं ना, तो टू जब घटाएंगे तब देखते हैं ये हो गया आपका सिक्स और ये हो जाएगा आपका एट। अभी भी देखिए साइन इधर ही रहेगा, इसलिए क्योंकि ये बड़ा नंबर आ गया।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है आपका थ्री और ये है आपका फोर, साइन आपका ये है बड़ा नंबर। अब क्या करते हैं कि इसमें माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दिए और इसमें भी माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दिए, ये आपका हो जाएगा माइनस सिक्स और ये हो जाएगा आपका माइनस एट। आपको बताया गया होगा कि नंबर लाइन जो होता है, नंबर लाइन देखिए इस तरह से ऐसे होता है, ये होगा आपका प्लस इनफाइनाइट और ये हो जाएगा आपका माइनस इनफाइनाइट। क्लियर? इस पर नंबर लाइन जो हम लोग लिखते हैं किस तरह से लिखते हैं, तो ये देखिए आपका यहाँ हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स और ये सेवन, ये एट डॉटेड, क्योंकि अभी जाइए रहा है। इधर आ जाइए, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven और माइनस एट। देख लिए ना। तो देखिए यहाँ, यहाँ जीरो से, जीरो से राइट साइड जितना ही हम लोग आगे बढ़ते जाते हैं उतना ही बड़ा नंबर होता जाता है, और जीरो से जितना ही हम लोग लेफ्ट साइड जाते हैं उतना ही छोटा नंबर होता जाता है। तो देखिए मेरे पास कौन कौन पॉइंट है, ये एक माइनस सिक्स है और ये है माइनस एट है। तो देखिए माइनस एट कहाँ है, यहाँ है, और माइनस सिक्स कहाँ है, यहाँ है। अब ये देखना है कि इस दोनों नंबर में बड़ा नंबर कौन सा होगा। तो हम लोग जितना ही इधर बढ़ते हैं उतना ही बड़ा नंबर होता है कि नहीं। तो, तो बड़ा नंबर मेरे पास कौन सा हो गया, सिक्स ना हो गया, माइनस सिक्स, तो साइन तो बदल गया कि नहीं। देखिए साइन उधर का था, साइन अब बदल गया। तो देखिए एक पता करने में हमको कामयाब आ गया कि कब साइन चेंज होगा। माइनस नंबर से कभी भी अगर मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड, यानी कि दोनों साइड में, तो इनक्वालिटी बदल जाएगा बाबू। देखिए इनक्वालिटी बदल गया है कि नहीं, सेम नंबर से यहाँ और सेम नंबर से, यानी कि माइनस टू से माइनस टू से मल्टीप्लाई किए तो इनक्वालिटी चेंज हो गया है ना। यानी कि किसी भी इक्वेशन में अगर सेम नंबर से मल्टीप्लाई और सेम नंबर से डिवाइड कर देंगे तो इनक्वालिटी चेंज हो जाएगा। क्लियर? तो समझ में आ गया बात ये। तो इसी तरह से हम लोग को अभी इक्वेशन जो आएगा उस इक्वेशन से हम लोग का वैल्यू फाइंड करना है और हम लोग आराम से अब वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। आप देखिएगा और समझते जाइएगा आराम से। चलिए देखिए, अब कहीं दिक्कत नहीं है, आराम से समझ में आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, केवल आप आराम से समझते जाइए और आराम से देखते जाइए। और कॉपी और पेन जो है इसे लेकर के बैठे भी रहिए। कुछ कुछ ऐसा भी आता है जो नोट करना भी पड़ता है, तो आप नोट भी कर सकते हैं। आइए देखिए हम लोग फर्स्ट एक्सरसाइज चलते हैं अब 6.1, ये चैप्टर 6 का है पहला एक्सरसाइज। एक्सरसाइज देखिए आपका लिखा हुआ है, फर्स्ट नंबर देखिए सवाल में लिखा हुआ है solve 24x less than 100 when. First number देखिए इसका सवाल देखिए है, x is a natural number. और दूसरा सवाल आपका है इसी में, x is an integer. यही देखिए दो सवाल आपसे पूछा गया है और यही दो सवाल का हम लोग आंसर दे देंगे और आराम से दे देंगे, क्योंकि अभी हम लोग समझ गए हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट से आप समझ रहे हैं, आराम से देखिएगा। पहले तो हम लोग इसको सोल्व करेंगे, इस इक्वेशन को सॉल्यूशन आराम से आप लिख लीजिएगा। क्या लिखा हुआ इक्वेशन, तो twenty four x less than hundred. तो अब इक्वेशन में हम लोग जो सोल्व करते थे बाबू लोग, तो वहाँ क्या करते थे कि हम लोग जब भी कोई वेरिएबल के साथ अगर नंबर आता तो उसको हम लोग डिवाइड में ले जाते थे, लेकिन वो ऐसा काम नहीं करेंगे। अब यहाँ बोथ साइड काम करना का काम करेंगे। जैसे अभी हम लोग बोथ साइड काम करके अभी हम लोग देखें कि इनक्वालिटी कब चेंज करता है, इनक्वालिटी कब चेंज नहीं करता है, उसके बारे में, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ भी हम लोग सोल्व करेंगे। हमको चाहिए एक्स का वैल्यू, तो एक्स का वैल्यू चाहिए तो यानी कि 24 को हटाना होगा। तो 24 को हटाने के लिए क्या करेंगे, तो हम लोग दोनों साइड में बोथ साइड में डिवाइड कर देंगे। कितना से, तो 24 से। तो लिखेंगे क्या चीज़ कि 24 x by twenty four, sign यही रहेगा अभी, इसलिए क्योंकि प्लस नंबर से आप डिवाइड कीजिएगा तो साइन चेंज नहीं होता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, हंड्रेड बाई ट्वेंटी फोर। ये तो आपका कट जाएगा, तो आपका बचेगा क्या चीज़, एक्स लेस देन, ये हो जाएगा आपका कितना, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी फोर। इसको और सिंप्लीफाई कर लेंगे तो काट के देख लेते हैं, फोर से देखिए ये कट जाएगा, इसलिए क्योंकि फोर का टेबल में सिक्स बार में आता है और फोर से ये पच्चीस बार में आता है। कट गया कि नहीं, तो क्या हो जाएगा, तो एक्स लेस देन ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स। जरा इसको रफ में कीजिएगा आप, तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो आएगा वो एक्स लेस देन ये हो जाएगा four point one six six ही आते रहेगा, ठीक है। तो इतना पॉइंट आ गया, अब इतना पर हम लोग रुकेंगे। हमसे सवाल देखिए पूछा है x is a natural number और x is an integer. तो अब तुरंत हम लोग देखिए नंबर लाइन पर देखेंगे, यहीं से हम लोग नंबर आराम से लिख लेंगे। ये देखिए है आपका नंबर लाइन, एकदम आराम से आप समझिए बेसिक एकदम कॉन्सेप्ट से। ये देखिए है आपका माइनस इनफाइनाइट और ये है होता है आपका प्लस इनफाइनाइट। नंबर लाइन देखिए आपका ये है zero one two three four five six seven, ये होता है minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven. इधर डॉटेड है, यहाँ भी देखिए डॉटेड है, उधर नंबर जा रहा है।
नेचुरल नंबर पहला सवाल का देखिए हम लोग आंसर अगर लिखेंगे तो कहा है इसमें क्या चीज़ की x is a natural number. तो देखिए तो इस नंबर लाइन पर नेचुरल नंबर कहाँ से होता है, देखिए यहाँ से वन से होता है। जो काउंटिंग नंबर हम लोग जो काउंट करते हैं वही कहलाता है नेचुरल नंबर। तो देखिए तो नेचुरल नंबर कौन कौन हो सकता है, वन टू थ्री और फोर, क्योंकि देखिए four point one six six है, यानी कि पॉइंट अभी ज़्यादा है कि नहीं, तो हमको चाहिए इतना से छोटा ना, तो फोर को भी आप ले सकते हैं। अगर फोर तक अगर रहता केवल कट जाता है, अगर ये यानी सिक्स फोर जा अगर ट्वेंटी फोर कट जाता तो सिक्स से छोटा नंबर लेते, यानी कि यही तीन लेते है कि नहीं। लेकिन यह पूरा पूरा देखिए कटा नहीं, आगे भी नंबर है। तो नेचुरल नंबर में हम लोग कौन कौन ले सकते हैं, यानी कि फोर भी सम्मिलित हो जाएगा। तो हम लोग इसमें लिख लेंगे, क्या क्या चीज़ लिखेंगे, तो वन टू थ्री और फोर ऐसे लिख करके, और ये फर्स्ट नंबर का आंसर हो गया। अब सेकेंड नंबर में आइए। सेकेंड नंबर में देखिए कहा है क्या चीज़ कि x is an integer, कितना से छोटा कहा है, तो x का जो वैल्यू होना चाहिए 4.166 से छोटा, यानी कि इस पॉइंट से लेकर के इधर का सब वैल्यू हो जाएगा अब, क्योंकि छोटा में इंटीजर न कहा है, तो इंटीजर तो नंबर लाइन पर जितना नंबर दिखता है हमको वो सब इंटीजर कहलाता है। तब तो इसका आंसर जो लिखेंगे हम लोग सेकेंड नंबर का डॉटेड पहले ही लगा लीजिए, क्योंकि इधर का भी नंबर पूरा इनफाइनाइट तक जाएगा माइनस तक, तो यहाँ से लिख लेते हैं कितना, ज़्यादा नहीं लिखिए, minus four minus three minus two minus one zero one two three और फोर लिख करके ऐसे बंद कर देंगे। देख लिए, तो ये जो होगा आपका, ये हो गया आपका नंबर, और इसी तरह से आपको वैल्यू फाइंड करना है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा है, समझ में आ भी गया होगा। तो आगे भी बनाते हैं, एक दो और सवाल लेते हैं, देखते हैं, एकदम आराम से एकदम समझिए, एकदम समझ में आ जाएगा। तो ये दो फर्स्ट नंबर था ये, अब चलते हैं दूसरा सवाल लेते हैं। इसी तरह से आप आराम से बनाइए, और जो सवाल नहीं बनेगा आप सीधे कमेंट कीजिएगा, उसका सॉल्यूशन तुरंत अपलोड कर देंगे, आराम से आप बना लीजिएगा, ठीक ना। और एक बात आपसे लास्ट में इम्पोर्टेंट बात करेंगे हम लोग, उस बात को आप ध्यान से सुनिएगा। आइए देखिए हम लोग दूसरा नंबर थ्री नंबर देखिए एक सवाल बनाते हैं, क्योंकि सेकंड नंबर देखिए इसमें भी कहा है नेचुरल नंबर और एन इंटीजर नंबर, एक रियल नंबर की बात हम कर दे रहे हैं। तब रियल नंबर की बात कर देंगे तो सिक्सटीन क्या ट्वेंटी तक बना सकते हैं आप लोग ना। तो एक थ्री नंबर सवाल है आपका, थ्री नंबर में देखिए लिख लीजिए, सोल्व करना है आपको five x minus three less than seven. When first number आपका देखिए सवाल पूछा है x is a नहीं, x is an integer, इंटीजर। और सेकेंड नंबर में पूछा है बाबू x is a real number, real number, ठीक है। आइए देखिए रियल नंबर की बात करता है तो रियल नंबर हम लोग सेट में बताया गया है इंटरवल। अब यहाँ इंटरवल का यूज भी करना पड़ेगा आपको और ध्यान से आप समझिएगा। रियल की बात कहा गया है, जैसे आपसे अगर पूछ दिया जाए कि टू के जस्ट अगला रियल नंबर बताइए, तो टू के जस्ट अगला रियल नंबर थ्री नहीं बोल दीजिएगा, टू के जस्ट अगला रियल नंबर यही होता है। अभी ये डॉटेड लगा के छोड़ दीजिए, खूब कीजिएगा तो अभी थक जाइएगा, फिर लगा के जीरो जीरो लिख सकते हैं। ये कल आता है जस्ट कोई भी नंबर का रियल नंबर, क्लियर है। तो इसी में आपको इंटरवल की बात किया जाएगा, तो इसीलिए हम बता दे रहे हैं और इंटरवल का फिर से हम रिपीट कर दे रहे हैं कि अगर ये ब्रैकेट लगा हो रहता है तो यहाँ जो नंबर रहेगा यहाँ से यहाँ तक का नंबर को लेकर के बात किया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर यहाँ लिखा हुआ अगर ए और बी, तो ए से बी तक का सब वैल्यू हो गया। यही अगर रहेगा ऐसे ओपन इंटरवल और इधर रहेगा क्लोज इंटरवल, तो ए और बी रहेगा, तो ए को छोड़ करके बी तक सब वैल्यू। यही रहेगा अगर इधर ए रहेगा इधर रहेगा क्लोज इंटरवल और बी तरफ रहेगा आपका ओपन इंटरवल, कॉमा है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ए से लेकर के बी तक नहीं, बी को छोड़कर यानी कि बी से पहले तक का सब वैल्यू हो गया। और दोनों तरफ अगर ऐसे इंटरवल अगर लग गया तो समझिए कि ए और बी को छोड़ करके बीच का सारा वैल्यू हो गया। क्लियर है? तो यही इंटरवल का यूज होगा कब, जब सेकेंड सवाल बात करेंगे तब, रियल नंबर में। ठीक है, तो ये बात समझ में आ गया। तो ये एक्चुअली है क्या चीज़ कि ये बता दिया गया है सेट में, सेट आप देख लीजिएगा, एक वीडियो उस पर अपलोड किया गया है। तो आइए पहले हम लोग इक्वेशन को सोल्व करते हैं। सॉल्यूशन लिख लीजिएगा, क्या लिखा हुआ है, तो five x minus three less than seven. अब क्या करेंगे, यहाँ अभी हम लोग अप्लाई करेंगे। अभी तुरंत हम लोग पढ़े हैं कि सेम नंबर से बोथ साइड एडिशन कर सकते हैं, सेम नंबर से बोथ साइड मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं, रूट कर सकते हैं, स्क्वायर कर सकते हैं। लेकिन साइन कहाँ चेंज होता है, निगेटिव मल्टी निगेटिव नंबर से जब मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तब, और बाकी किसी भी कंडीशन में आपका साइन चेंज नहीं होता है। तो आइए देखिए, पहले तो इस थ्री को हटाना होगा। इस थ्री को हटाने के लिए क्या करेंगे, बोथ साइड थ्री से हम लोग ऐड कर लेंगे। तो ये है आपका five x minus three x plus three, sign आपका यही रहेगा और सेवन प्लस थ्री हो जाएगा। थ्री से थ्री देखिए कट जाएगा, आपका क्या बचेगा, तो ये बचेगा five x less than ten.
इसके इधर और का साइन देते जाइएगा। अब हमको फाइव को हटाना है, तो फाइव को हटाने के लिए दोनों साइड से डिवाइड कर देंगे, यानी कि both side dividing on both side by two. तो क्या करेंगे, टू नहीं सॉरी फाइव ना, तो फाइव एक्स बाई लिखेंगे फाइव और less than hundred by hundred नहीं है टेन है बाबू, टेन बाई फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए आपका कट के क्या आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा आपका टू, यानी एक्स लेस देन टू आपका वैल्यू आ गया। लेकिन ये वैल्यू से अभी मतलब नहीं है, हमको निकालना है इंटीजर नंबर और निकालना है रियल नंबर। तो आइए हम लोग सेकेंड नंबर से पहले बात करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट ही पहले निकाल लेते हैं। पहले तो हम लोग क्या करते हैं कि नंबर लाइन ऐसे रिप्रेजेंट कर लेंगे। ये होता है आपका, ये क्या होता है, प्लस इनफाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू है, और इधर जो वैल्यू वैल्यू आएगा वो होता है आपका निगेटिव वैल्यू। ठीक है, यानी इसी को हम लोग बोल सकते हैं माइनस इनफाइनाइट और इसको बोल सकते हैं हम लोग प्लस इनफाइनाइट। ठीक है, ये बीच में जो होता है आपका नंबर क्या क्या होता है वो भी मैं लिख दे रहा हूँ, इसी से क्लियर हो जाएगा। ये जीरो है, वन है, टू है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये हो जाएगा minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव। ये डॉटेड है, यहाँ भी डॉटेड है। फर्स्ट नंबर सवाल क्या कहा है कि फर्स्ट नंबर में आपका सवाल क्या है कि is an x is an integer, तो इंटीजर नंबर हमको निकालना है, लेकिन कहाँ से, तो टू से देखिए छोटा, एग्जैक्ट देखिए टू है, तो टू को अब नहीं लेंगे, इसलिए क्योंकि टू को छोड़ देंगे। टू अगर इक्वल टू रहता, अगर यहाँ अभी तुरंत हम लोग पढ़े ना इनक्वालिटी में, अगर इक्वल टू रहता तो टू को लेके चलते इंटरवल में ना, तो ये अब क्या करेंगे कि टू को छोड़ देना है और टू के बाद इधर का सब का नंबर लिख लेंगे। तो इंटीजर में लिखेंगे तो ये करली ब्रैकेट में लिखेंगे, इधर डॉटेड लगा देंगे, minus three, minus two, minus one, zero और वन ऐसे लिख करके ऐसे बंद कर लेंगे। ये निकल गया फर्स्ट नंबर का आंसर, इंटीजर नंबर हम लोग लिख लिए। ठीक है, अब चलते हम लोग सेकेंड नंबर में रियल नंबर की बात। तो रियल नंबर में कहा क्या है, तो रियल नंबर में देखिए कहा है कि टू से छोटा, टू से लेकर के नहीं कहा है, अगर इक्वल टू रहता तो टू से लेकर के बात करते। तो अब क्या लिखेंगे, इधर इनफाइनाइट तरफ ओपन इंटरवल लगता है तो यहाँ कर लेंगे हम लोग माइनस इनफाइनाइट और यहाँ लिखेंगे हम लोग टू और यहाँ भी लगा देंगे ओपन इंटरवल। हो गया आपका आंसर। ठीक है, तो इसी तरह से आपको बनाना है और ये दोनों आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं।
ग्राफिकली में भी आप कर सकते हैं क्या चीज़, जैसे ये लिखा हुआ है ना, इसी को आप कैसे लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वन से है ना, तो वन से है तो यहाँ क्या कीजिएगा कि ऐसे करके यहाँ से आप इधर ऐसे कर सकते हैं। ये देखिए इधर ऐसे करने का मतलब क्या हो गया कि यहाँ से इधर का सब वैल्यू हो गया आपका इंटीजर नंबर, ठीक है। तो आप ऐसे भी करना है अगर रिप्रेजेंटेशन तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सवाल आप लोग बना लीजिएगा। तो ये आपका क्या हो गया कि 6.1 एक्सरसाइज है और 6.1 एक्सरसाइज में जितना सवाल बन सके उतना सवाल आप बनाइए। मैं उम्मीद करता हूं कि 1 से लेकर के आपको 20 नंबर तक सवाल आप बना सकते हैं, ठीक है। आराम से बनाइएगा, सावधानी पूर्वक एकदम आराम से बनाइएगा, अपने अपने में एकदम पूर्ण विश्वास रखिए, सवाल बनेगा क्यों नहीं, एकदम बनेगा। एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, चार बार प्रयास करने से तो क्या नहीं हो सकता है, है कि नहीं। तो आप बनाइए और नहीं बनता है तो कमेंट कीजिए, उस सवाल को सॉल्यूशन अपलोड कर देंगे, आराम से समझ लीजिएगा फिर, ठीक है। तब तक मैं चलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद, जय भारत।